नमस्कार आज हम बात करने वाले हैं काल सिधी का मतलब क्या है आपके अपने घर में आपकी घडियां किस तरीके से आपके समय को रिप्रजेंट करती हैं और वास्तु शाष्टर के अनुसार कैसे 16 दिशाओं में अलग-अलग गुंदर्मों को दरशाती हैं यूँ देखा जाए तो बहुत सारे लोग अक्सर इस बात से तालुकात रखते हैं और बोलते हुए दिखते हैं कि हमारा तो वक्त अच्छा नहीं चल रहा जब भी मैं ऐसी कोई भाशा का प्रयोग सुनता हूं तो मुझे ये समझ में आता है कि उनके घर में घड़ी कहां पर लगी होगी किस शेप की लगी होगी और इसको कैसे पहचाना जाए पूरी डिटेल में बात करेंगे समझने की कोशिश करेंगे कौन सी दिखा में लगी घड़ी किस तरीके के बुरे वक्त को आकरशित कर सकती है किस दिखा में नहीं होनी चाहिए अगर है तो उसकी शेप र वक्त हमेशा सही चलना, और आपके चहरे पर या मन में ये बात कभी ना आना, कि मेरा वक्त सही नहीं चल रहा सबसे पहले आपको क्या देखना है, कि वास्तु शाष्त्र के अनुसार एक नियम है, वो नियम क्या है, कि कोई भी अबजेक्ट, कोई भी object कोई भी वस्तु का attribute मतलब गुंधरम plus कौम सी दिशा है उस दिशा का गुंधरम is equals to मतलब बराबर होता है results के या जो भी आपको प्राप्तियां होती है उसके जो भी object है प्लस दिशा है उसके गुंधरमों को जोड़ा तो एक result की प्राप्ति हुई उसको कहते हैं वास्तु शाष्तर के अनुसार result को मिलना 16 दिशाओं के गुंधरम आप सभी लोगों को पता होंगे स्क्रीन पर दिख भी रहे होंगे 16 दिशाओं है 16 दिशाओं के गुंधरम है तो सबसे पहले हमने ये जो wall clock है या घर में घड़ी है इसका गुंधरम समझा ये आपको बताती है आप आज के वक्त में कौन से समय में खड़े हो अगर आकाश में कोई समय है हलांकि समय जैसी जो चीज है वो बनाई किसने इनसान ने इस बात को देखने के लिए कि उसका उमर उसका दिन त्योहारती थी कौन सी चल रही है ताकि वो अपने आपको नाप सके कि उसकी कितनी उमर है कौन सा दिन है कैसे किसी को बता सके कि हम इतनी समय की दूरी पर है तो वो जो समय है actual माइने में आपकी सारी life line को conclude करने के लिए एक term हो गई जैसे मुझे यहां से कलकता जाना है तो कितना समय लगेगा आपकी उमर कितनी है यह बच्चे की उमर कितनी है इस कारे को पूरन होने में कितना वक्त लगेगा सुभे उठे हो तो कितना वक्त हुआ है यह सब terms का हमने इस्तमाल किया तो घड़ी represent करती है काल की समय की मतलब हो क्या रहा है और आने वाला समय दर्शाती है कि आने वाला वक्त कैसा होगा तो घड़ी का एक रूप हुआ और दिशा के अलग अलग रूप हुए इनको देखने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहली दिशा जलतत्व की दिशा होती है जिसको मैं बोलता हूँ नौर्थ ओफ नौर्थ वेस्ट एनन डव्ल्यू ये दिशा मानलो ये उत्तर दिशा है नौर्थ तो इस दिशा से थोड़ा सब पहले यहां पाई जाती है नौर्थ नौर्थ वेस्ट इस दिशा में अगर घड़ी लगी हुई है और उसकी शेप सिमिलर है सही है सिमिलर और सही का मतलब क्या है कि नौर्थ नौर्थ वेस्ट में शेप कौन सी हो सकती है सर्कुलर शेप की घड़ियां हो सकती है क्योंकि अकाश को या जल को represent करता है circular shape, इस shape की घड़ी अगर north-north-west में लगती है तो ये सही घड़ी है, ये आपके अंदर charm को पैदा करेगी और अगर आपकी matrimonial happiness नहीं है या relationships की issue है, husband-wife में इन दोनों को सही करने का काम करेगी future में इस काम को सही करेगी लेकिन अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और relationship की problem नहीं है तब इसको avoid करें, तो कि बच्चों का अनवशक जो मन है वो sex की तरफ जाने लगेगा और उनके दिमाग के अंदर ऐसे विचार आने लगेंगे जो उनको खराब कर सकते हैं जो उनकी उम्र के हिसाब से उनको गलत रस्ते के उपर लेकर जा सकते हैं दूसरी बात North direction के अंदर अगर ये घड़ी आती है ये wall clock आती है तो क्या होगा सेम अगर circular shape की ये घड़ी आती है नीले रंकी आती है सफेद रंकी आती है या हरे रंकी आती है तो North में ये opportunities को ब्रावा देगी और ये बताएगी कि आने वाला समय आपकी opportunity के लिए ग्राहक के लिए growth के लिए promotion के लिए अच्छा है घड़ी से related में पहली बता दूँ जब मैं North की बात कर रहा हूँ आपके कमरे के North की बात नहीं कर रहा आपके घर के उत्तरदिशा यानि North की बात कर रहा हूँ तो ये उसका कारक बनेगी North North East में है तो आने वाले समय में आपकी health बहुत अच्छी रहेगी इस बात को कैसे जज़ करना है अगर किसी वेक्ती की health अच्छी नहीं है तो एक circular motion वाली साफ सुत्री सी घड़ी जिसमें कुछ problem ना हो उसको North North East दिशा में जाकर लगा दीजिए आने वाले समय में उसकी healing होने लगेगी और अगर opportunities नहीं है जॉब नहीं लग रही तो फिर आपको North दिशा के अंदर इस घड़ी को लगा देना है इस बात को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करनी है कि गुन धरम किस चीज़ के क्या होती है और इसको भाशा से कैसे पकड़ा जाता है किसी विक्ती ने बोला हमारा समय अच्छा नहीं चल रहा कई समय से मेरी जॉब नहीं लग रही मेरे तो समय ही खराब है मेरा भाग्या ही खराब है ऐसे शब्दों का मतलब है कि घड़ी दिखाई दे रही है उनके घर में कहीं गलत और अगर ना मिले तो भी उसको ये उपाए कहा जा सकता है कि नौर्थ में ये घड़ी लगा दो सर्कुलर मोशन की गोल घड़ी लगा दो वाइट रंग हो, ब्लैक रंग हो, ब्लू रंग हो इसको वहाँ पर लगा दो तो आपके पॉर्चनटीज आने लगेगी और अगर ये हेल्थ अच्छी नहीं चल रही बहुत समय से लगबख दस साल से हमारी हालत बहुत खराब है तब ये खराब रहती है इस घर में आने के बाद आप ये पाएंगे कि नौर्थ नौर्थ इस दिशा के अंतर वास्तु दोश है बहुत मेजर वास्तु दोश नहीं है frequently बार बार थोड़े थोड़े समय के लिए डौक्टर के पास जाना पड़ता है तो एक खराब घड़ी नौर्थ नौर्थ इस दिशा में पड़ी है या एक ऐसी घड़ी जिसका लाल रंग है वो इस दिशा में पाई जाएगी इसको हटा कर सर्कुलर लगाएंगे तो धीरे धीरे वो समय आएगा जब आपकी हीलिंग स्वत्य ही होने लगेगी ये होता है अबजेक्ट प्लस दिशा डारेक्शन के गुंधरम और आपकी हुई प्राप्ति ये तीन दिशाए वोटर की हमने बात करी उसके बाद नौर्थ इस्ट में एवॉइड करनी चाहिए घडी इशान कौन में क्यों एवॉइड करनी चाहिए उसका पहला कारण है मरमस्थान दूसरा कोई भी ऐसे चीज जो आपको आपके माइंड को स्थिल ना होने दे 24 घंटे चलता जा रहा है ये एक बहुत बड़ा रीजन हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम तो नौर्थ इस्ट के अंदर घडी को एवॉइड करेंगे तो जल तत्यों के दिशाओं में सर्कुलर मोशन की गोल घडिया नीला रंग हो हरा रंग हो सफेद रंग हो वो लगाई जा सकती है जल तत्यों की दिशाओं में कौन सी नहीं लगा सकते स्कॉयर या ट्राइंगल शेप की घडियां यहां पर अवॉइड करनी है मना करनी है लाल रंग की या पीले रंग की घड़ियां यहां पर نہیں लगानी नहीं तो आपको समस्या प्रोबलम आ सकती है कहां पर अपने घर की जलतत्यों की नौर्थ नौर्थ वेस्ट और नौर्थ नौर्थ इस दिशा में फिर आए एर एलिमेंट पर, तो एर एलिमेंट किस-किस चीज़ों को दर्शाता है आपके घर में, इस चीज़ को देखेंगे, तो एर एलिमेंट की पहली दिशाथी है East-North-Eastern, यह happiness का कारक है, हमारे घर में hospitalized खुशिया नहीं नहीं रह दी, सब लोग अदास रहते हैं, समय लेकर आना है जो इनके लिए अच्छा हो अब East North East में ये circular घड़ी नहीं चलती East North East में घड़ी कौन सी होगी rectangular shape की घड़ी चल सकती है जो square ना हो rectangle हो ये घड़ी चल सकती है रंग इसका भूरा हो, brown हो, wooden हो, green हो ये सब चलती है white, gray नहीं चलेगी, लाल नहीं चलेगी, पीली घड़ी नहीं चलेगी इन घड़ीों का अगर प्रयोग करते हो तो वो समय आ जाएगा जिसमें आप लोगों के घर में खुशियां आने लगेगी फिर उसके बाद में इसी तत्व की दूसरी दिशा जिसको हम कहते हैं, इस्ट, सूरिया को बलवान करना, connections बनाना हमारे तो connections नहीं बनते, बहुत अर्सा हो गया इस घर में आये हुए हम तो अकेला महसूस करते हैं आप पाएंगे कि इनके घर के पूरव में गलत घड़ी है गलत घड़ी का मतलब, circular round motion की घड़ी, white color की इनके पूरव दिशा में लगा दी तो क्या हुआ, इनके सारे contacts खतम कर दिये और प्राप्तियां भी खतम होने लग दी हमारे अपने ही रिष्टेदार, हमारा पैसा खाने लग गए हमारे अपने ही भाई बंदू, हमारा प्राप्तियों को खाने लग गए, हमें तंग करने लग गए तो east के अंदर ऐसी घड़ी पाई जाए क्या करना है, यही घड़ी, rectangle, wooden, brown या green color की आप इस दिशा में लाकर लगाएंगे और अगर आपने अच्छे contacts भी बनाना चाहते हैं, तो भी यह उपाई directly किया जा सकता है east-south-east के अंदर अगर घड़ी होगी, वो भी जल तत्वका है, sorry, वायू तत्वका है, east-south-east यहाँ पर यह circular motion की घड़ी अगर आपने लगा दी तो क्या होगा, 24 घंटे दिमाग के अंदर tension और anxiety पलती रहेगी हमेशा वो anxiety चलती रहेगी, conclusion पर कभी नहीं पहुँच पाओगे, इसके कारण अपना नुकसान करोगे और इसके कारण ऐसा भी हो सकता है, depression को प्राप्त हो जाओ, क्योंकि space element depression का कारण है इसके अंदर भी आपको rectangular shape की घड़ी लगा सकते हो, कोई बोलता है कि हम CA है, वकील है, analysis का काम करते हैं, बच्चे हैं घर में पढ़ने वाले, उनका analysis strong हो, चलनी अच्छी हो, fruitful हो, जादा ना हो तो ऐसी घड़ी rectangular shape की लाकर East-South-East में टांग देंगे, तो आपकी सारी चीज़ें अच्छी होने लगें लगें, फिर बात करते हैं, अगनी कोन की, अगनी के तीन दिशाओं की South-East, South-South-East और South, तीनों ही खुपसूरब दिशाएं, हमारा थोड़े-थोड़े समय के ब थोड़ा थोड़ा पैसा मरता रहता है, आप यह पाएंगे ऐसी circular motion की, गोल घड़ी, काले रंग की, इनके घर के अगनी कोन में पड़ी हुई है, लगी हुई है, तो समय समय पर पैसे की बरबादी कर रहा है, पैसा डूब रहा है, साउ-साउतीस में है, तुझी हमारा confidence नह नीद नहीं आती, relax नहीं हो पाते, नाम पर सिध्धी नहीं है, बदनामी हो जाती है, जब हम कुछ अच्छा काम करने निकलते हैं, क्यों? क्योंकि काल को आपने set कर रखा है, negatively इन तिनों दिशाओं के अंदर, क्या करना है, इनकी shape या तो यहां rectangle चलेगी, या यहां पर triangle च अगर इस घड़ी को यहां पर इस्तिमाल करते हैं, तो स्वादानुसार मतलब जीवन के स्वाद में, जीवन के करम में आपको क्या चाहिए, पैसा चाहिए, तो south east, confidence चाहिए, तो south south east, और अगर relaxation चाहिए, नाम चाहिए, परसिद्धी चाहिए, तो south, ऐसा नहीं करना है कि पूरे घर को इन सब घड़ियों से भर दिया, जो चाहिए, जीवन में जिस चीज़ का स्वाद चाहिए, उसी का इंग्रीडियन्ट अपने जीवन के अंदर, अपने बास्तु के अंदर लगाना है, फिर बात आती है, पृत्वी तत्व की, relationship की, सारी की सारी problems, आपकी शरीर की बिमारिया, आपका expenditure पृत्वी तर्त्व दिखाता है, तो दो दिशाएं है, South, South, West and Southwest, ये दिखाता है, expenditures, हमारे खर्चे एकदम से बहुत बढ़ गए हैं, जब से आपने ये घड़ी लाकर South, South, West में लगाई है, चाहे सही शेप है, चाहे गलत शेप है, ये आपके समय को लगा दिया है, waste होने, आपका समय waste होने लगेगा, जादा तर कामों में आपको result नहीं मिलेंगे, हम बहुत कुछ कर रहे हैं जी, घर में कोई वास्तुदोश नहीं है, हमने सब कुछ देख लिया, लेकिन आपने घड़ी चाहे सही शेप, चाहे गलत शेप की लाकर South, समय खराब होने लग गया, 100%, result, zero, और खर्चे बहुत जादा भणा लिये, क्या करेंगे, यहां से घड़ी को हटा देंगे, नहीं रखेंगे, और Southwest में, जी, relationship बहुत खराब हो गए हैं, क्योंकि आपने वही गोल घड़ी, काले रंकी या सफेद रंकी लाकर लगा दी Southwest में, तो इसने क्या किया, relationship को कमजोर कर दिया, हरे रंकी, भूरे रंकी, वुडन की घड़ियां लाकर आपने Southwest में लगा दी, relationship को खराब कर दिया, अक्सर आजकल एक trend चला है, couple की photo लगा कर, उसके अंदर घड़ी बनवा कर लगाई जाती है, और मैंने देखा है कि वुडन इसमे एंटी है, और Southwest में couple की photo लगानी चाहिए, इसलिए उसको attach करके लगा दिया, और उनका relationship खराब हो गया, समय आने के साथ में, मधूरता खतम हो गई, मेरे एक case के अंदर, मैंने सिर्फ एक घड़ी को हटा कर ही, उनके relationship को 100% perfect टर दिया, क्या हूँ, क्योंकि मुझे दिखा, यह तो anti element है, इनकी photo भी लगी हुई है, क्या करेंगे, अगर यहाँ पर relationship को अच्छा करना है, तो एक square, brass की घड़ी, लाकर Southwest के अंदर लगा देंगे, कोई photograph की कोई जरूरत नहीं है, अगर फिर भी उसमें लगता है, तो यहाँ लगा सकते हैं, लाल रंग ना हूँ, भूर लग सकती है, west-southwest में लग सकती है, west में लग सकती है, and northwest में, west-northwest में भी घड़ी, चाहे सेम है, चाहे सही दिशा की है, लेकिन depression का कारक बनेगी, इन तीनों दिशाओं में हमारे बच्चे की पढ़ाई अच्छी नहीं हो रही ही, उसका आने वाला भुष्यक ऐसा होगा, उसको कोई सही subject मिल जाए, उसकी उमर, उसके knowledge के according, तो आप अब circular, ढड़ी, सफेद रंग की west-southwest में लगानी है, उससे आपके बच्चा automatically समझने लगेगा, कि उसके लिए कौन सी knowledge अच्छी है, west में लगानी है, automatically प्राप्तियां होने लगेगी, आपके लिए कौन सा पार अच्छा है, आपको इस समझ में आएगा, northwest में लगाओगे, तो कब loan लेना है, कब नहीं लेना, कौन वेक्ती मेरा support करेगा, कौन वेक्ती मेरा support नहीं करेगा, इस बारे का ग्यान आपको होने लगेगा, सब कुछ करके देख लिया, बच्चा पढ़ाई में मन नहीं ल रहा है, घर के लोग पैसों पर ध्यान नहीं देते, अपनी प्राप्तियों को व्यर्थ कर रहे हैं, support नहीं मिलता, time पर व्यर्थ कर रहे हैं, क्योंकि ये anti-घडियां आपने space के तत्तों में लगा रखी हैं, अगर आप goal घड़ी, circular घड़ी लगा लेंगे, तो आपको अच्छा फाइदा होगा, ये पूरा वास्तु शाष्टर टिका है, 16 दिशाओं के गुन्धरम, 45 देवताओं के गुन्धरम, एस्टरो वास्तु की calculation, निमरो वास्तु की calculations पे, जब आप इन चारों calculations को करते हैं, तो आपको मिलते हैं, 100% results, तो आपने क्या सीखा, सबसे पह कोई भी object या activity जो वहाँ पर हो रही है उसके गुन धर्मों को match किया जाए तो आपके जीवन के अंदर एक result की प्राप्ती होती है और वही आपके जीवन को चलाती है चलाइमान रखती है कैसे सही करेंगे यह आपने देखा अलग-अलग दिशाओं के अलग-अलग रंग और shapes को हटाएंगे तो आपको उप्यूक्त मातरा में सही result जो problem आ रही है वो हट जाएंगे और जैसे ही सही चीज को लगा देंगे वो आपके result मिलने लगेंगे यही बात हम एस्ट्रवास्तों में सीखते हैं negative hit को हटाना positive को लगाना numerology में जो favorable number है उनका इस्तमाल करना जो non favorable है उनको side कर देना उससे हमें फरक नहीं पड़ता यह है पूरा बास्तु शास्तर I hope कि आपको समझ में आया होगा आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और खूब सारा प्यार